हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा अपना नबील है। iOS 14.5 के सदमे से आप लोग बाहर नहीं आए थे, यानी कि आप लोग सोच रहे हो कि क्यों 14.5 आपके आईफोन पे नहीं आया, मेरे आईफोन पे आया, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, लेकिन सब चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पे Apple ने जो है iOS 14.6 beta 1 जो है ये पुश कर दिया है। अब आप लोग बोलेंगे भाई हमारे फ़ोन पे तो 14.5 नहीं आया, 14.6 कहाँ से आ गया आपके फ़ोन में? और कुछ लोगों ने तो यहाँ तक बोल दिया मुझे कि भाई 14.5 जो है कैंसिल हो गया, आप 14.6 के ऊपर वीडियो बनाओ। अरे भाई 14.6 पे वीडियो बनाएंगे लेकिन 14.5 कैंसिल नहीं हुआ है। अब ये क्या कहानी है ये आगे बताता हूँ। सबसे पहले बताता हूँ 14.6 beta 1 की। तो यहाँ पे Apple ने जो लेटेस्ट फर्मवेयर अभी पुश किया है सभी iPhones के लिए, जो आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, बताऊँगा आगे आपको, वो है iOS 14.6 beta 1। ये आया है 4.69 GB का, क्योंकि ये कम्प्लीटली नया फर्मवेयर है। जैसे 14.5 कल आया था RC version 4.69 GB का, यहाँ पे ये भी जो है 4.69 GB का आया है मेरे आईफोन 12 के ऊपर। अगर आपके पास आईफोन 12 की जगह 12 प्रो मैक्स है या आईफोन 11 है, आईफोन SE 2 है, आईफोन 12 मिनी है, तो उसके लिए जो है अलग-अलग साइज़ के अपडेट्स रहते हैं, 19-20, उसमें जो है आपको फिक्र करने की कोई बात नहीं। अपडेट से पहले यहाँ पे iOS 14.5 का जो बिल्ड नंबर था वो था 18E199। इसके एंड में कोई भी लेटर नहीं है, ये RC version है, फाइनल वर्जन है जो आप लोग के आईफोन पे आने वाला है। यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर जो था 1.62.11 था और यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था 16.65 GB। अपडेट करने के बाद यहाँ पे 16.35 GB और अवेलेबल फ्री स्पेस कम हो गया है, लेकिन यहाँ पे नया बिल्ड नंबर आपको देखने मिल रहा है जिसके एंड में F है। F यानी कि बहुत ही जो है अब इनिशियल स्टेज में है, इसलिए ये beta 1 है। और यहाँ पे नीचे देखेंगे तो मोडेम फर्मवेयर सीधा जो है 1.62.11 से 1.70.03 पे चला गया। तो यहाँ पे जो है Apple ने मोडेम फर्मवेयर के ज़रिए से वाईफाई कनेक्शन, आपका मोबाइल डेटा वगैरह जो है उसको फिक्स करने की कोशिश किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंगल टावर रहता है मेरे ऑफिस में एयरटेल का, लेकिन अभी दो टावर आया है, इसके बारे में भी आगे हम बात करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं नए फीचर्स क्या कुछ आए हैं iOS 14.6 beta 1 के अंदर। यहाँ पे जब आप 14.5 पे रहेंगे, ये 14.5 में भी ये वाला फीचर है, 14.6 में भी ये वाला फीचर है कि 14.5 RC version पे आप रहोगे और 14.6 आपने अगर यहाँ पे सर्च किया तो यहाँ पे ऑल्सो अवेलेबल करके एक टैब नीचे लिख के आएगा। ये RC version के लिए Apple ने यहाँ पे नया सिस्टम लेके आया है जिसमें अगर फाइनल वर्जन जो RC version है वो आपके आईफोन पे इंस्टॉल है और अगला बेटा वर्जन आता है तो आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना है कि नहीं, यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करना है तो प्रोफाइल भी आप डिलीट कर सकते हैं। और ये चीज़ हमको कैसे मालूम पड़ती है, Apple के रिलीज नोट्स में हमको मालूम पड़ती है। यहाँ पे मेरा आईपैड है, इस पर मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे Apple ने साफ तौर पे मेंशन किया है रिलीज नोट्स के अंदर कि आप जो है आप डायरेक्टली अपने iOS और iPadOS device को लेटेस्ट रिलीज कैंडिडेट पे अपडेट कर सकते हैं बिना रिमूव किए बेटा प्रोफाइल को। और आफ्टर अपडेटिंग यानी कि अपडेट करने के बाद जो है रिलीज कैंडिडेट आप चूज़ कर सकते हैं कि अपडेट अगला जो है आपको बेटा करना है या फिर रेगुलर वर्जन करना है। तो ये जो है काफ़ी एक अच्छा फीचर Apple यहाँ पे लेके आया है जो कि आगे आने वाले बेटा वर्जन के अंदर भी आपको काम आएगा। बहुत लोग को लगता है कि बेटा से स्टेबल पे कैसे जाएंगे, स्टेबल से बेटा पे कैसे जाएंगे, तो यहाँ पे आपको अपने मैकबुक की कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली अपने आईफोन से आप सब चीज़ कर सकते हो। अब iOS 14.6 beta 1 जो है ये 14.5 के सारे फीचर्स लेके आया। तो कल जो मैंने 15 मिनट का वीडियो बना के आपको बताया 14.5 पे वाला देख लीजिए, वो सारे फीचर्स जो है यहाँ पे इन्होंने देखे रखा है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ नए फीचर्स आए हैं जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए पॉडकास्ट के अंदर, और पॉडकास्ट के अंदर जब आप आएंगे तो यहाँ पे जो है आपको ऊपर आपका यहाँ पे आइकन नज़र आएगा, जो भी आपका एप्पल आईडी का रहेगा वो यहाँ पे आपको आपका फोटो नज़र आएगा। और इसमें जाएंगे तो मैनेज सब्सक्रिप्शंस का ऑप्शन है। 14.5 मैंने आपको बताया था कि सब्सक्रिप्शंस आप, आप जो है कर सकते हैं अलग-अलग पॉडकास्ट चैनल्स के साथ। तो यहाँ पे वो चीज़ भी है, लेकिन यहाँ पे अभी तक जो है ये कम्प्लीटली इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। तो यहाँ पे देखिए सब्सक्रिप्शन में जाएंगे तो ये वाले ऑप्शंस आपको नज़र आते हैं। तो पॉडकास्ट के सब्सक्रिप्शन जो है अभी यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन जब पॉडकास्ट के सब्सक्रिप्शन आ जाएंगे तो यहाँ पे वो चीज़ भी आप देख सकते हैं और उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब अगला जो फीचर यहाँ पे आया है दोस्तों, वो उन लोगों के लिए जो एप्पल होम और होम डिवाइसेस जो है इस्तेमाल करते हैं, जैसे होम पॉड मिनी हो गया, होम पॉड हो गया या दूसरे एप्पल होम डिवाइसेस। तो इसके रिलेटेड भी कुछ अपडेट्स आने वाले हैं iOS 14.6 के अंदर, जहाँ पे आप इंटरकॉम फैसिलिटी जो है उसका बेहतर इस्तेमाल कर पाएंगे आपके होम पॉड मिनी के साथ। इसी के साथ दोस्तों जो अगला नया फीचर आया है वो आया है आपकी ऐप लाइब्रेरी में। ऐप लाइब्रेरी में अगर आप एंटरप्राइज रिलेटेड कोई एप्लीकेशन रखे हो तो यहाँ पे उससे रिलेटेड भी एक और फोल्डर आपको नजर आएगा। ऐप लाइब्रेरी को एप्पल धीरे धीरे जो है इंप्रूव करते जा रहा है। I hope कि iOS 15 के अंदर ये और बेहतर हो जाए, 14 के अंदर भी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे जो है काफ़ी यूज़फुल चीज़ें रहती है। तो यहाँ पे एक और नया फोल्डर ऐड हुआ है, मेरे पास वो एप्लीकेशन नहीं है, लेकिन अगर आपके पास होगा तो आपको भी वो चीज़ यहाँ पे देखने मिलेगी। तो ये थे गाइस सारे नए फीचर्स iOS 14.6 beta 1 के। अभी आपको बताता हूँ यहाँ पे जो है कुछ इंपॉर्टेंट बग्स भी एप्पल ने फिक्स किया है। सबसे पहला बग क्या फिक्स किया है वो है ग्रीन टिंट इशू का, जो 14.5 में भी है और एक साथ सभी iPhones पे नहीं हो जाएगा, अलग-अलग iPhones पे जो है अलग-अलग टाइम पे हो सकता है। वंस एंड फॉर ऑल जो है सबके लिए जो है एक साथ तो शायद नहीं होगा। तो यहाँ पे अगर आप कोई डार्क मोड में डार्क वॉलपेपर पे हो तो यहाँ पे ग्रीन टिंट का इशू जो है मैक्सिमम iPhones पे, खासतौर पे आईफोन 12 सीरीज़ के अंदर, 12 प्रो मैक्स, 12, 12 मिनी के अंदर जो है एप्पल ने फिक्स किया है इस वाले अपडेट के अंदर भी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप लोग जानते ही है कि जो नया फीचर आया है जो कि एप्पल का iOS 14 के रिलीज़ के साथ से आया हुआ फीचर है, जो है आपके प्राइवेसी के अंदर, ट्रैकिंग के अंदर। तो ये जो फीचर है अलाउ ऐप्स टू ट्रैक वाला, ये iOS 14.5 का जब फाइनल वर्जन आएगा उसके बाद एप्पल इंप्लीमेंट करने वाला है और एक्चुअल में ad tracking वगैरह को रोकने वाला है कम्प्लीटली। तो ये कुछ iPhones के अंदर जो है ग्रेड आउट रहता था, तो यहाँ पे जब आप टैप करेंगे तो ये जो है टॉगल ऑन ऑफ नहीं हो रहा था बेटा वर्जन के अंदर, तो वो भी इशू यहाँ पे सॉल्व कर दिया। हालांकि मेरे आईफोन में ऐसा कोई भी इशू नहीं आ रहा था। इसके अलावा दोस्तों एक और बग जो है यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है वो है ब्लूटूथ कनेक्शन से रिलेटेड। ये 14.5 में भी किया था, यहाँ पे भी एप्पल की कोशिश है उसको बेहतर बनाने के लिए। तो अगर आपके पास होम पॉड है उससे कनेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है एप्पल वॉच से या फिर आपके एयरपॉड से, और खासतौर पे एयरपॉड्स के लिए, एयरपॉड्स प्रो के लिए, तो वो इशू भी यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है इसके अंदर। अब बात करते हैं इस रेगुलर परफॉर्मेंस की। डे टू डे लाइफ में आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसे 14.5 स्टेबल था ऐसे ये भी स्टेबल है। हालांकि ये beta 1 है फिर भी ये स्टेबल रहता है। इनिशियल जो iOS 14 के बेटाज रहते हैं उसके मुकाबले अभी जो है काफ़ी आगे हम लोग आ चुके हैं। अब बात कर लेते गाइस गीक बेंच के बेंचमार्क्स की, पहले कितने थे और अभी कितने हैं। बहुत लोग बोलते हैं कि कैसे आप टेस्ट करते हैं, तो ये गीक बेंच एप्लीकेशन है और इसके अंदर जाके आप टेस्ट कर सकते हैं। सत्तर अस्सी रुपये का एप्लीकेशन है, आप चाहे तो परचेस कर सकते हैं, नहीं करना है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, मैं तो आपको बता ही रहा हूँ, तो फ्री में देखते रहो। यहाँ पे मैं हिस्ट्री में आपको जाके जो है सीपीयू के बेंचमार्क्स पहले दिखा देता हूँ। कल जो हमने बेंचमार्क्स मेजर किए थे वो थे 14.5 के आरसी वर्जन के, यहाँ पे देख सकते हो 1593 और 3982, और आज है 1588 और 4014। तो 19-20 का फ़र्क है, थोड़ा ये कम हो गया, थोड़ा ये बढ़ गया, तो इसमें कोई जो है दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा कंप्यूटेशनल बेंचमार्क स्कोर भी देख लेते हैं, पहले था 9464 और अभी है 9299। तो यहाँ पे जो है अच्छा खासा बेंचमार्क स्कोर जो है वो कम हुआ है। अभी कभी-कभी ऐसा होता है कि back to back benchmark test करेंगे तो हीट होने की वजह से होता है, हालांकि मैं केयरफुल रहता हूँ कि ऐसा ना हो और एक्यूरेट बेंचमार्क स्कोर जो है सामने निकल के आए। तो यहाँ पे डेफिनेटली थोड़े से बेंचमार्किंग स्कोर जो है जीपीयू परफॉर्मेंस में वो थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा है, कोई दिक्कत आपको कोई परेशानी नहीं आएगी आपके फ़ोन के साथ। अगली चीज़ है दोस्तों battery life और बैटरी हेल्थ। देखिए battery life के बारे में बोलना जो है it is just too soon, अभी नहीं बताया जा सकता, अभी अभी ये अपडेट आया है। लेकिन बैटरी हेल्थ में जाके बताता हूँ कि यहाँ पे दिक्कत वाली और डरने वाली कोई बात नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हंड्रेड परसेंट बैटरी हेल्थ है और हंड्रेड परसेंट ही रहेगी। ये अपडेट जो है आपकी बैटरी हेल्थ को कोई नुकसान नहीं पहुँचाते, बिंदास आप इसको कर सकते हो। बैटरी हेल्थ को नुकसान पहुँचाने वाली अलग चीज़ें हैं जैसे हीट वगैरह, वो अलग कहानी है। अगली चीज़ है दोस्तों नेटवर्क का परफॉर्मेंस। तो जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे जो है नया मोडेम फर्मवेयर आया है और इसमें आपको बेहतर बनाने की कोशिश किया है Apple ने नेटवर्क परफॉर्मेंस को। हालांकि 14.5 पे कोई भी नेटवर्क के अंदर प्रॉब्लम नहीं है, तो चाहे आप मोबाइल डेटा इस्तेमाल करो या वाईफाई, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। एयरड्रॉप वगैरह भी अच्छे तरीके से चल रहा है, कोई इशू इसके अंदर आपको नहीं आना चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि iOS 14.5 जो है उसका स्टेबल वर्जन आपको कब देखने मिलेगा। तो यहाँ पे अप्रैल का जो आखिरी हफ्ता है ये वाला, इसके अंदर आपको iOS 14.5 का जो फाइनल वर्जन है, जो स्टेबल वर्जन है, जो पब्लिक के लिए आने वाला है वो देखने मिलेगा, जिसका कंप्लीट डेडिकेटेड वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा ऑन टाइम, लेट हुए बिना, ताकि आपको सारे फीचर्स समझ में आ जाए और फिर वो वीडियो देख के आप डिसाइड कर सके कि आपको अपडेट करना है या फिर नहीं करना है। तो stay tuned for next week, इंशाल्लाह इसमें आने की जो है पूरे पूरे चांसेस है iOS 14.5 का स्टेबल वर्जन। 14.6 अभी नहीं आएगा, इसके बेटास चलेंगे और उसके बाद जो है इसका फाइनल वर्जन रिलीज़ करेगा Apple. अब यहाँ पे बात करें दोस्तों, क्या आपको ये वाला अपडेट जो है इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आप कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। अगर आपको मास्क आईडी और ये सारे फीचर्स के लिए इंतजार नहीं हो रहा तो कर सकते हो। अगर आप एक हफ्ता और रुक सकते हैं तो इसमें जो है ज़्यादा आपके लिए भलाई है, टेंशन जो है आपको कम रहेगा। वैसे भी इसमें कोई टेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि करना है तो करो, नहीं करना है तो मत करो। अगर बेटा पे ऑलरेडी तो कर सकते हो, मज़ा ले सकते हो नए अपडेट का। तो दोस्तों ये था iOS 14.6 का beta 1। आप में से किन लोगों ने ये चीज़ इंस्टॉल की है बताइए मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के। अगर नहीं किया है तो किन लोगों ने जो है iOS 14.5 जो है वो इंस्टॉल करके रखा है, इसके बारे में भी आप सारी इन्फॉर्मेशन मुझे दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पे आई है, वो है watchOS 7.5 का developer beta 1। 7.4 पे आपके सभी वॉचेस जो है अपडेट हो जाएंगे। अभी जब iOS 14.5 आएगा तो वो कर लेना। अगर वो अपडेट आप नहीं करेंगे तो आपका मास्क आईडी जो है काम नहीं करेगा। तो ये वाला अपडेट भी एक आया है इस वाले अपडेट के साथ, जिसके अंदर कोई चीज़ खास नहीं है, बस ये छोटा सा एक अपडेट है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.